जैसे जैसे लोकसभा चुनाव नजदीक आ रहे हैं, वैसे वैसे ही हर एक राज्य में सियासी हलचल तेज होती जा रही है। बात की जाए राजस्थान की सियासत के बारे में तो राजस्थान में 25 लोकसभा सीटें हैं और ये 25 लोकसभा सीटें बीजेपी के पास है। लेकिन इन 25 लोकसभा सीटों पर सेंधमारी करने के लिए कांग्रेस ने अलग अलग रणनीतियां बना ली हैं और ऐसे में अब कांग्रेस अपने विधायकों को इन लोकसभा चुनाव में उतारने की तैयारियों में जुट चुकी है। इसी बीच चर्चा का विषय बने हुए हैं कांग्रेस के राष्ट्रीय महासचिव सचिन पायलट। नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। सचिन पायलट जिस तरह से लोकसभा चुनाव के लिए रणनीतियां बना रहे हैं, सचिन पायलट ने जिस तरह से सपना देखा कि विधानसभा चुनाव में कांग्रेस एक बार फिर से सत्ता में आएगी, वह उस परंपरा को तोड़ेगी जो 25 से 30 साल तक चली आ रही है कि 5 साल बाद कांग्रेस, 5 साल बाद भारतीय जनता पार्टी सत्ता में आती है। लेकिन सचिन पायलट का यह सपना पूरा नहीं हो पाया। ऐसे में देखा जाए तो अब सचिन पायलट के लिए अहम रणनीतियां बनी है। सचिन पायलट जिन्होंने टोंक से विधानसभा चुनाव जीते, वहीं उन्हें छत्तीसगढ़ का प्रभारी नियुक्त कर दिया गया है। लेकिन आने वाले समय में आखिरकार आलाकमान सचिन पायलट को लोकसभा चुनाव में वाकई में उतारेंगे या नहीं। हाल ही में कांग्रेस स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक हुई दिल्ली में और इस बैठक में अहम फैसले लिए गए। जानकारी दे दें कि कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष mallikarjunkhadge को फीडबैक रिपोर्ट भी सौंपी गई है विधायकों की तरफ से। ऐसे में सचिन पायलट ने साफ तौर पर कह दिया है कि mallikarjunkhadge ही इस पर फैसला लेंगे कि आखिरकार किन किन नेताओं को प्रत्याशी के तौर पर देखा जा सकता है जिन्हें लोकसभा चुनाव में उतारा जा सकता है। लेकिन दूसरी ही तरफ राज्यसभा में किसे भेजा जाएगा, इसको लेकर भी पायलट यहाँ पर स्थिति साफ कर चुके हैं। सचिन पायलट का कहना रहा कि परंपरा यही है कि कौन पार्टी का उम्मीदवार होगा, ये एआईसीसी के अध्यक्ष और हमारा शीर्ष नेतृत्व तय करता है। जिसको भी अपनी अपना उम्मीदवार बनाएगी पार्टी, उसको हम यहां से जीत दिलाकर भेजेंगे। आने वाले समय में लोकसभा चुनाव है और हाल ही में जो स्क्रीनिंग कमेटी की जो बैठक हुई उसमें 25 लोकसभा सीटों को लेकर चर्चा हुई है। ऐसे में सचिन पायलट ने यहां पर साफ कह दिया है कि आने वाले समय में राहुल गांधी और mallikarjunkhadge जो ध्यान देंगे वो युवाओं पर फोकस करेंगे और युवाओं को मौका देते हुए नजर आएंगे, क्योंकि उनका कहना साफ तौर पर रहा है कि 25 सीटों पर हमने एक अच्छा पैनल तैयार किया है। कई जगह एक नाम है, कई जगह दो नाम है, तो कई जगह तीन नामों का पैनल है। लेकिन टिकट वितरण का अंतिम फैसला होगा सीआईसी करती है जो, और ऐसे में संकेत मिल रहे हैं कि जल्द सीईसी की मीटिंग होगी और नामों पर अंतिम मोहर लग जाएगी। सचिन पायलट का कहना है हमारी कोशिश है कि नौजवानों को मौका दिया जाए, जनता उस पर उस फैसले का स्वागत करती है। विधानसभा चुनाव में हमने नया प्रयोग नौजवानों पर किया, नौजवानों को मौका दिया। वहां जनता ने अधिकांश जगहों पर हमारे फैसले को स्वीकार किया, नौजवानों को जिताकर विधानसभा भेजा और अब पार्टी से मैंने आग्रह किया है कि नेक और साफ छवि के लोगों को मौका दिया जाए जो जनता के बीच काम करते हैं। चुनाव से बड़ा क्षेत्र होता है और जो लोग लगातार जनसंपर्क करते रहते हैं उन्हें मौका दिया जाना चाहिए। राहुल गांधी, mallikarjunkhadge भी यही चाहते हैं कि नई पीढ़ी में जो जागरूक और समर्पित जमीन से जुड़े कार्यकर्ता हैं उन्हें मौका दिया जाए। इससे पूरे प्रदेश में एक अच्छा संदेश जाएगा ही जाएगा। अब ऐसे में युवा नेताओं में देखा जाए तो सचिन पायलट की गिनती भी होती है। पायलट को लेकर कहा जा रहा है कि टोंक, अजमेर या फिर सवाई माधोपुर से वह लोकसभा चुनाव लड़ सकते हैं। सुखवीर सिंह जौनपुरिया जो सवाई माधोपुर से हैं, तो वहां की जनता का कहना है कि पायलट अगर यहां से आते हैं तो सुखवीर सिंह जौनपुरिया को वह वाकई में हरा सकते हैं। तो देखना होगा कि नौजवानों को अगर मौका मिल रहा है, युवा नेताओं में पायलट भी आगे हैं, तो क्या पायलट को इन लोकसभा चुनाव में उतारा जाएगा या नहीं। राहुल गांधी और mallikarjunkhadge का आखिर फैसला क्या कुछ होता है ये वक्त के साथ साथ पता चलेगा। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही। तब तक के लिए आप देखते रहिए NEXT9NEWS।